नमस्कार, गुड मॉर्निंग, राम राम। ये अपना जो पैकिंग रूम के मरम्मत वाला काम चल रहा था वो लगभग फिनिश हो गया, नब्बे परसेंट से ज़्यादा काम। मतलब मैंने काम तो फर्श डालने वाला ही था, ये काम फिनिश हो गया। और ये देखिए कितना सुंदर फर्श डला है। और दीवारों की मरम्मत वाला काम भी लगभग लगभग तो क्या सारे फिनिश हो गया। ये देखिए आप लोग। और अभी रूम पूरा खाली है तो मेरी आवाज़ गूंज रही है। और अभी अगला काम इसमें मतलब कलर वलर करने वाला है, बाकी बचा है। ऊपर जो प्लास्टिक की सीमेंटेड जो टिन सेट आती है वो डली है, तो इस पर कलर होगा, बाकी दीवारों पे कलर होगा। तो वो कलर होने के बाद उधर जो अपना पैकिंग मटेरियल है बाहर की साइड में रखा हुआ है वो फिर अंदर स्टोर कर लेंगे अपन। और इधर बाहर की साइड में ये जो अपना सामने खेजड़ी का पेड़ है एकदम इधर अपना घर घर के जस्ट सामने, तो इसकी छंगाई करके मतलब ये जो मटेरियल इधर बाहर पड़ा हुआ दो तीन दिन में सूख जाता है, सूख जाने के बाद इसको यहाँ से हटाएंगे फिर। और इसके बाद इधर ये खिड़की है, खिड़की तो इस साइड में है, दूसरी उस साइड में है, तो इन पे फिर मतलब दरवाजे लगाने हैं, क्योंकि पैकिंग मटेरियल अंदर रहेगा तो बारिश वगैरह से भीगने का भी डर है, चूहे वगैरह कुत्ते बिल्ली वगैरह घुस घुस के मतलब मटेरियल फाड़ देंगे, तो उसके लिए खिड़की लगाना ज़रूरी है। और मैंने बताया था कि अपने को सिर्फ एक साल तक ही रखना है, तो एक बार ऐसा टेम्परेरी काम करेंगे, मतलब कोई ज़्यादा ऐसे मतलब बेस्ट क्वालिटी का नहीं है कि बहुत अच्छी क्वालिटी की अपने खिड़की लगाएंगे, ऐसे काम चलाओ लगा लेंगे, बाकी एक साल के बाद में तो अपने को पूरा नया सेटअप तैयार करना ही है। फिर ये अपने पास कुछ ऑर्डर थे वो मैंने पैक करके रखे हैं, इनमें घी और बाकी के प्रोडक्ट हैं। और मैंने जो घी पैक किया आज वो सारे में हाफ लीटर वाले जार में पैक किया, मतलब जो एक लीटर वाले जार के ऑर्डर थे वो भी हाफ लीटर वाले में ही पैक किया। इसका रीज़न ये है कि जो अपन घी पे घी के जार पे स्टिकर लगाते हैं, जैसे ये वाले जो लेबल रहते हैं, तो बड़े वाले जार के लिए जो लेबल थे वो सारे ख़त्म हो रखे हैं, एक भी नहीं बचा हुआ था। तो इसलिए मुझे जितने भी ऑर्डर थे सारे में हाफ लीटर वाले में पैक करना पड़ा। मतलब किसी बंदे का एक लीटर घी का ऑर्डर रहता है तो उसको मतलब हाफ हाफ लीटर के दो जार भिजवाने पड़े। और बाकी इधर के ये कुछ मतलब पार्सल रिटर्न आ रखे हैं, अभी तो मैंने इनको खोल के रखा हुआ है, जो इनका मतलब पैकिंग वैकिंग था सब मैंने हटा दिया। और ये रिटर्न मतलब जो भी रिटर्न आए हैं वो कुरियर वालों की गड़बड़ के कारण रिटर्न आए हैं। अब इसमें हुआ ये कि मतलब मैं अपने कस्टमर को बोलता हूँ कि मतलब पाँच से छः दिन में या चार पाँच दिन में उनको डिलीवरी हो जाएगा, लेकिन भाई जहाँ पे मतलब मैं चार दिन का बोलूँ वहाँ पे दस दिन लग रहा है, जहाँ पे दस दिन का बोलूँ वहाँ पे बीस दिन लग रहा है, तो भाई जाहिर सी बात है रिटर्न तो आनी है। तो इसी रीज़न की वजह से सारे रिटर्न आए हैं। और ये जो बड़े वाला पार्सल है ये लखनऊ के लिए था, ये मैंने पिछले महीने की नौ तारीख को लगाया था और कल मेरे पास ये रिटर्न आया है, यानी कि एक महीने से रिटर्न आया है। और कस्टमर के पास ये बीस दिन पहुँच बीस दिन में गया मतलब अब भाई जाहिर सी बात है बीस दिन कौन वेट करेगा घी के लिए, तो उसकी वजह से रिटर्न आ गया। और ये मैं डिलीवरी डॉट कॉम से भिजवाता था। अब पहले कुछ टाइम पहले मतलब एक महीने पहले तक तो डिलीवरी की सर्विस बहुत अच्छी हुआ करती थी, चार पाँच दिन में या मतलब एक वीक के अंदर अंदर सारे टोटल पार्सल डिलीवरी हो जाते थे। लेकिन अभी महीने महीने भर का टाइम लग रहा है और मतलब इनके कस्टमर केयर से बात करते हैं तो अभी कोई अच्छा रिस्पॉन्स नहीं आता। वो बोलते हैं कि भाई चौबीस घंटे में फोर्टी एट आवर्स में डिलीवरी करवा देंगे ये वो, बट कुछ होता नहीं है। तो उसके बाद फिर मैंने अपनी ये कुरियर सर्विस चेंज की है और जो भी अपने नेक्स्ट ऑर्डर जाएंगे वो सारे ई कॉम से जाएंगे। जैसे दो तीन मैंने पैक करके रखे हैं तो अभी बाइक से वो ई कॉम वाले आएंगे वो लेके जाएंगे। अभी मतलब दो तीन ही मैंने लगा लगा रहा हूँ टेस्टिंग के लिए, क्योंकि ई कॉम की सर्विस काफ़ी कॉस्टली रहती है, बट उनके टाइम पे डिलीवरी हो जाती है वो। तो मतलब नेक्स्ट मेरे जितने भी ऑर्डर रहेंगे वो सारे ई कॉम से ही जाएंगे।
और अभी मैं मार्केट जा रहा हूँ, इधर ही अपनी बाइक रही मार्केट, इसलिए इधर अपन जो पैकिंग रूम का मतलब मरम्मत किया तो उस पर जो कलर करना, कलर लाने के लिए। और इधर ही अपना कलर आ गया इस रूम में कलर करने के लिए। और ये वाइट कलर की बाल्टी लेके आया हूँ और इसमें ये जो छोटी शीशी है ये पिंक कलर की है, तो जो वाइटनर है उसमें थोड़ा पिंक कलर हो जाएगा तो थोड़ा अच्छा कलर हो जाएगा। और इधर पीछे की साइड में अपना जो हारों वाला रूम है वो बना रखा है, मतलब इधर ही अपना पैकिंग रूम होगा, पैकिंग रूम के जस्ट पीछे की साइड में ही है ये। इधर ये लगा हुआ सतपाल है, अभी इनमें दूध डाला है और ये भी हारे सुलगा रहा, हारे सुलगाने के बाद ये दूध इनमें रख देंगे। अभी जो कुछ रिटर्न पार्सल आ जाते हैं या जो मेरे पास जैसे अमेज़न वगैरह से कुछ पार्सल मंगवाता रहता हूँ तो उनकी ये खाली बॉक्स रहते हैं और उनको फिर उधर ये सुलगाने के लिए काम में ले लेते हैं। और ये पीछे की साइड में अपने खेत हैं और इससे पीछे की साइड में ये अपना जो कंडे वगैरह हैं वो स्टोर करके रखे हुए हैं। ये देखो आप लोग, अपने फार्म के अंदर भी दो तीन खेजड़ी के पेड़ हैं, तो ये पेड़ रहा, दूसरा वो पेड़ रहा, और इनकी भी छंगाई करके रखा हुआ है। ये देखिए आप लोग। और इनकी छंगाई इसलिए कर दी क्योंकि अभी जैसा आगे और सर्दी का मौसम आएगा तो उसके कारण इनकी जो पत्तियाँ होती हैं वो झड़ने लगती हैं, तो नीचे काफ़ी कचरा होने लगता है। दूसरा फिर जैसे सर्दी के टाइम में धूप चाहिए होती है तो इनकी छाया रहती है, तो मतलब धूप के लिए भी इनकी छाया कर देते हैं। और अभी गायों का चारा पानी हो रखा है, सतपाल तो घर पे लगा हुआ, मैंने अभी दिखाया, दूध गर्म रख रहा वो तो। और अभी बाहर की साफ़ सफाई तो मतलब एक बार तो कर रखी है सुबह के टाइम में, लेकिन एक बार फिर से करनी पड़ती है, गोबर वगैरह उठाना पड़ता है। तो ये देखो काफ़ी सारा गोबर हो रखा है। और उसके बाद जो दताली आती है ये वाली, ये देखिए, इसकी मतलब हेल्प से पूरे की साफ़ सफाई करनी पड़ती है। और गोबर तो मैंने दिखाया था कि उस साइड में कलेक्ट करना पड़ता है उधर कोने में। और इधर ये अपनी गाजर और जो मूली लगा रखी है वो सब ये भी दिखाता हूँ आपको। अभी गाजर तो मतलब काफ़ी छोटी हैं, लेकिन मूली खाने लायक हो रखी हैं, तो पिछले चार पाँच दिन से अपन खा रहे हैं। ये तो चलो छोटी है, लेकिन मतलब काफ़ी अच्छी खाने लायक मूलियाँ हो रखी हैं अभी। और इधर खेत में जो गायों के लिए चारा वगैरह लगाया था तो वो सारा वो रखा है, ये देखिए आप लोग, मैं थोड़ा क्लोज से दिखाता हूँ आपको। ये देखिए इसमें सारे में जई लगा रखी है, बाकी उस साइड में मैंने बताया है ना सरसों लगा रखी है। और अभी जो गेहूँ वो लगाया नहीं क्योंकि ये खेजड़ी के पेड़ की जो छंगाई की है तो उसके डालियाँ पड़ी हैं आगे, जो चार पांच पेड़ बचे हुए थे, तो एक दो दिन में वो डालियाँ सूखने के बाद वो सब उठाएंगे, तो उसके बाद ही उधर का काम फिनिश हो पाएगा। और इधर ही अपनी सरसों की फसल भी ठीक ठाक हो रखी है।
मतलब बहुत अच्छी फसल खड़ी है। अपने खेत के कोने पे ये सड़क के किनारे पे जो बड़ा सा बबूल का पेड़ है, ये सामने वाला, ये मैंने दो साल पहले लगाया था। दो साल पहले उधर अपना बोरवेल किया था तो उसके साथ ही मैंने लगाया था और छोटा सा लगाया था। अब देखो कितना बड़ा हो रखा है। अब बबूल के जो पेड़ होते हैं वो उनकी जल्दी ग्रोथ होती है। उधर जो पेड़ रहते हैं जैसे खेजड़ी के पेड़ होते हैं, बाकी और नीम के पेड़ की भी जल्दी ग्रोथ हो जाती है, और बाकी पेड़ होते हैं वो बिल्कुल धीरे धीरे बढ़ते हैं। लेकिन ये देखो इतना जल्दी बड़ा हो गया। और इधर ही है अपनी ऊँट गाड़ी, उधर वो जो खाद का ढेर लगा रखा है गोबरी खाद का, तो उसको भर के उधर खेत में डाल रहे हैं। उधर सामने गेहूं लगाने वाले हैं उस खेत में उसके लिए। और इधर ये देखो कितनी सारी ये घिया की बेल हो रखी हैं, ये छोटी छोटी घिया लगी लगी भी हुई है। ये देखो आप लोग, ये रही एक, अभी लगना शुरू हुई है, मतलब काफ़ी लेट बेल लगाई थी, तो अभी सर्दी आएगी तो सर्दी में इसके मतलब फल जो बड़े बड़े हो जाएंगे। ये जो खाद का ढेर लगा रखा है इसमें लगभग ये पैंतीस से चालीस के आसपास गाड़ियाँ हैं, तो लगभग पंद्रह बीस तो डाल दी और अब बाकी के अभी बची हुई हैं। और इधर ये इसका हल है खेती करने के लिए। आजकल ये चीज़ें बहुत ही कम देखने को मिलती हैं। इसमें इधर से बीज डाला जाता है ऊपर की साइड से, और इधर से नीचे की साइड से निकलता है। इधर ये भरी जा रही गाड़ी। अभी बाहर धूप होने लगी तो सतपाल गायों को अंदर करा, वो एक गाय तो अंदर कर दी, और अभी इनको पानी पिला के और नहलाया भी जाता है। मतलब ना नहलाने वाला काम डेली नहीं करते, दो तीन दिन से एक दिन गाय को नहला देते हैं, बाकी भैंस को तो डेली नहलाना पड़ता है। जो पैकिंग करके रखे हैं इन सभी को आज कोरियर में लगवा देंगे। और इधर ये जो मैंने बताया था कल की रिटर्न आई हुई पार्सल है, तो इनको खोल के इनकी सब मतलब फिर से रीपैकिंग करनी पड़ेगी। और ये जितने भी ऑर्डर हैं सारी को में लगवाएंगे, क्योंकि मैंने कल ही बताया था कि डिलीवरी सर्विस बहुत ज़्यादा बेकार होने लगी है। और आज का व्लॉग इधर ही खत्म करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, धन्यवाद, राम राम, बाय।